नमस्कार मेरे प्यारे छात्रों, कैसे हो? आज की वीडियो आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है कि आप पूछिए मत। हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ, जो संभावनाएं नज़र आ रही हैं, इन संभावनाओं में आपका भविष्य भी है। तो अपने भविष्य के साथ जानबूझ करके आप खिलवाड़ मत करिएगा, मैं सच बता रहा हूँ। देखिए, जब जब चुनाव का समय आया है तो चुनाव के आगे और चुनाव के पीछे अगर परीक्षा पड़ती है तो परीक्षा को ऐसे लात मार करके काफ़ी दूर कर दिया जाता है या काफ़ी पहले ही कर दिया जाता है, जैसे कि उसका कोई वैल्यू ही ना हो। बात को समझिएगा, मैं एकदम परफेक्ट बातें कर रहा हूँ। आज आप अखबार लीजिए, कल लीजिए, एक दिन पहले का लीजिए, एक दिन और पहले का लीजिए, या गूगल में सर्च कर लीजिए निकाय चुनाव। अब ये निकाय चुनाव क्या होता है? जो यूपी बोर्ड के, बिहार बोर्ड के, हिंदी मीडियम वाले गरीब घर के बच्चे में, किसान घर के बच्चे या मध्यम परिवार के बच्चे हैं, ज़्यादातर ये गांव में रहते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, बस एक मिनट समझिएगा, उसके बाद मेन टॉपिक पर आ जाएंगे। देखिए, निकाय चुनाव का मतलब ये होता है कि जो चौराहा थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो उसको शहरी रूप देने के लिए उसको नगर पंचायत घोषित कर दिया जाता है, नगर पालिका परिषद घोषित कर दिया जाता है, नगर निगम घोषित कर दिया जाता है, महानगर घोषित कर दिया जाता है। तो जितने भी मैंने नाम लिए हैं, इन सबको शहरी रूप में सरकार व्यवस्था देती है और इसका अलग से चुनाव होता है। ठीक है, विधायक, सांसद, प्रधान, इनके अलावा इन सब का चुनाव होता है और इसको कहते हैं शहरी चुनाव और दूसरी भाषा में कहते हैं निकाय चुनाव। तो पूरे उत्तर प्रदेश में हर जिले में दस बारह ऐसे नगर पंचायत हैं या आठ दस नगर पंचायत हैं जहां पर यह चुनाव होने हैं। मतलब पूरा उत्तर प्रदेश का प्रशासनिक अधिकारी इस चुनाव को संपन्न कराने में बिजी होने वाला है। तो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से समझिएगा बात को। अभी तक तो जनवरी के पहले सप्ताह में ये चुनाव संपन्न होने वाला था। अब आपका बोर्ड परीक्षा इस चुनाव से क्या संबंध रखता है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक घूंट पानी पीता हूं। हम्म। तो आपका जो परीक्षा है निकाय चुनाव से क्यों संबंध रखता है बताते हैं। निकाय चुनाव जब भी सरकार का मन होगा, हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का आदेश होगा, तो निकाय चुनाव उसी वक्त होगा। इस देश में चुनाव से ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्य कोई हुआ ही नहीं आज तक। मतलब चुनाव टाइम से हुआ तो हुआ, बाकी कार्य आगे हुआ, पीछे हुआ, बाद में हुआ, लेट हुआ, इस पर बाद में विचार होता है। तो जब जनवरी के पहले सप्ताह में ये निकाय चुनाव होना था तो पूरी उम्मीद थी कि मार्च में आपकी परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी, क्योंकि जनवरी के आखिरी तक चुनाव समाप्त हो जाएगा, फरवरी में पूरे अधिकारी फ्री हो जाएंगे और फ्री अधिकारी ही आपके यूपी बोर्ड परीक्षा को कंडक्ट करवाएंगे।
और चुनाव कराने में समझदार वर्ग का अधिकारी इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे ज़्यादा धैर्य रखने वाला, सबसे ज़्यादा सेंसिबल, सबसे ज़्यादा कर्तव्यनिष्ठ अधिकारी कर्मचारी कौन होता है? शिक्षा विभाग के लोग होते हैं। इनको लगाया जाता है चुनाव में। तो जब ये चुनाव में जनवरी भर लगे रहते तो मार्च से आपका परीक्षा क्लियर था। लेकिन एक बहुत बड़ा अड़ंगा आपके सामने आ गया। क्या? निकाय चुनाव पर एक ग्रह मंडराने लगा। क्या? कि ओबीसी को आरक्षण दे करके राज्य सरकार चुनाव कराना चाहती है। लेकिन अभी दो दिन पहले 27 तारीख को हाई कोर्ट ने आदेश किया कि आप बिना ओबीसी को आरक्षण दिए ही चुनाव करवा दीजिए, यथाशीघ्र चुनाव करा दीजिए, इकतीस मई, इकतीस सॉरी इकतीस जनवरी तक चुनाव करा दीजिए। लेकिन योगी सरकार सबकी सरकार है, इनका कहना कि नहीं, हम ओबीसी को ऐसे भला कैसे छोड़ सकते हैं, हम ओबीसी को उदास कैसे देख सकते हैं। इस वजह से राज्य सरकार का कहना है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हुए जाएंगे और ओबीसी को आरक्षण देने के बाद ही निकाय चुनाव कराएंगे। अब बाबू ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सब कुछ होगा, तारीख पड़ेगा, बहस होगा, तारीख पर तारीख पड़ेगा, तारीख पर तारीख पड़ेगा। तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि तारीख पढ़ते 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 फरवरी मार्च आ जाए और जब फरवरी मार्च में फैसला हो जाएगा कि अब ये वाला चुनाव कराओ, तो भैया आपका बोर्ड परीक्षा या तो अप्रैल में ढकेल दिया जाएगा या तो कहा जाएगा कि फरवरी में करा लो, मार्च में हमारा चुनाव है। तो दो बातें यहाँ पर सामने आई। कौन कौन दो बातें? या तो फरवरी में ही ढकेल दिए जाएंगे या तो अप्रैल में आप चले जाएंगे। अगर मार्च में चुनाव होने की संभावना बनी तो आप एक कदम पीछे आओ और चाहे एक कदम आगे जाओ, खिसकना आपको है। चुनाव कभी खिसकता उसकता नहीं है भाई। आप तो नाबालिग हो ज़्यादातर, आप तो संगठन नहीं बनाते हो, आप तो हल्ला नहीं करते हो, आप तो दंगा नहीं करते हो, आप तो प्रदर्शन नहीं करते हो, आप तो प्रोटेस्ट नहीं करते हो, आप तो बहुत शांत हो। इसी नाते आप तो बहुत सोझवा हो, आप बहुत सीधवा हो। इसी नाते बोर्ड परीक्षा को आगे पीछे दाएं बाएं चाहे जहां खिसकाएं, और आप खिसकते भी हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आप भी उग्र होइए, आप भी ट्रेनें ट्रेनों को रोकिए या आगजनी कीजिए, ऐसा मैं आपको नहीं कह रहा हूं करने के लिए। मतलब बता रहा हूं कि बोर्ड के छात्र सबसे अच्छे होते हैं, सीधे होते हैं, संस्कारित होते हैं, उनका परीक्षा होता है चाहे आगे हो चाहे पीछे हो। खैर ये बातें आपको स्वीकार करना चाहिए कि आपका चरित्र हिंसक कभी नहीं हुआ है।
आ, बस इस वीडियो को देख लेने के बाद आपको करना क्या है, इस पर भी विचार कर लीजिए। क्या करेंगे आप, क्या करेंगे आप? आप आज से, अभी से, तुरंत से दृढ़ निश्चय करेंगे कि परीक्षा फरवरी में हो तो भी मैं पूरी तैयारी करके रखूंगा, और परीक्षा अगर अप्रैल में हो तो भी मैं पूरी तैयारी करके रखूंगा। बस आपको कुश्ती लड़ना है, आप पूरा दांव सीख करके तैयार रहिए, चाहे आज कुश्ती हो, चाहे एक महीने बाद कुश्ती हो, चाहे तीन महीने बाद हो। सरकार को अपना संवैधानिक कार्य करने का पूरा अधिकार है, सरकार करती रहेगी। सरकार को आपका भी कार्य करवाना है, सरकार को चुनाव भी करवाना है, सरकार को आपके हित के बारे में भी सोचना है। तो बच्चों, बड़ी लंबी लंबी बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन ये लंबी लंबी बातें आपके बड़े बड़े सपनों से जुड़ी हुई हैं, और सपनों से जुड़ी हुई बातें जरूर करना चाहिए। इसमें किसी भी प्रकार का कोताही नहीं होनी चाहिए। बस आज इतना ही, फिर कुछ बताएंगे अगली वीडियो में। देखते रहिए M SOLUTION YouTube channel.